मस्ते प्यारे बच्चों, आज हम सीखेंगे 11 से लेकर बेस तकी संख्याएं तो आप सभी में पहले तिलियों की मदब से धाई के अब धाणना सीखी थी? ये हमारे पास है एक बंडल और बंडल में कितने तिलिया लेते हैं? दस तो ये दस तिलियों का एक बंडल है अब हम बंडल और तिलियों की सहस्ता से 11 से लेकर 20 तक की संख्याएं सीख्याएं एक बंडल और एक तिल्ली ये हुआ 11 एक बंडल एक तिल्ली 11 अब एक बंडल और इसके साथ में एक दो तिल्ली तो ये हो गई है संख्या 12 एक बंडल दो खुली तिल्ली 12 एक बंडल और आप खुली तिल्ली हुआ और बढ़ाएंगे एक दो तीन संख्या बन गए 13 इसके बाद खुली तिल्लीमें एक कि और बढ़ादी जाए तो एक दो Dublin चार अब खुली तिल्ली हो गए है चार और एक बंडल संख्या बन गई है हमारे चोदव एक बंडल और पांच खुली तिल्ली एक दो तीम चार पांच संख्या बन गई पंद्र पंद्र के बाद फिस एक खुली तिल्ली और बढ़ा दी जाए तो एक बंडल और छे खुली तिल्ली संख्या कहलाएगी सोलर जब एक बंडल के साथ हम साथ खुली तिल्लियां करेंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ संख्या बन जाएगी हमारे सत्रा और एक खुली तिल्ली और बढ़ा दे तो खुली तिल्लियां हो गई है एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आज और बंडल है एक संख्या बन जाएगी अठारण एक खुली तिल्ली और बढ़ाने पर एक बंडल खुली तिल्लियां एक, दो, तीन, चार, पांच, चाह, साथ, आज, नो संख्या कहलाएगी हमारी उननिस और एक खुली तिल्ली और बढ़ाने पर, अब हम देखेंगे कितनी खुली तिलियां हो जाएंगी एज, तो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आठ, नो, दस और जैसा कि हम सभी पहले सीख चुके हैं जब दस तिलियां होती है तो उनका बन जाता है एक बंडल तो हम इन सभी खुली तिलियों को एक साथ कर बना देगे बंडल, अब हमारे पास है दो बंडल और कोई भी खुली तिलियों नहीं बची अब दो बंडल और जब खुली तिलियों एक भी ना हो तब संख्या हमारी कहलाएगी बीज